Hi guys, good morning to all of you. कैसे हो आप सब लोग? सो, जो आज की द हिंदू वोकैबुलरी जो कि आपके हर एक एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आई बी हो, एस एस सी हो, सी एच एस एल हो, बैंकिंग हो, एनी वन एग्जाम, और ये आपके वोकैब बूस्टर बूस्ट को भी बहुत ज़्यादा बूस्टर कर देगा। ठीक है, तो द हिंदू वोकैब है पूरी, आप इनको देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट लगते हैं, पाँच मिनट, पाँच से दस के बीच में हम इसे कंप्लीट कर देते हैं, जो कि आपके वोकैब को बहुत ज़्यादा बूस्ट कर देगा। ठीक है, तो चलते हैं। फर्स्ट जो हमारी वोकैब है वो है प्रीविलेंट। क्या? प्रीविलेंट। प्रीविलेंट एक एडजेक्टिव है। क्या है प्रीविलेंट? प्रीविलेंट एक एडजेक्टिव है और इसका मतलब होता है प्रचलित। क्या होता है? प्रचलित, वाइड स्प्रेड, जो बहुत ज़्यादा फैला हो, प्रचलित हो। ठीक है, वहीं जो इसके Synonyms है, इसका जो Synonyms है वो हमारा क्या है? पहला prevailing. क्या है? Prevailing. तो prevailing का जो मतलब होता है वो भी प्रचलित होता है या विद्यमान होता है। क्या? प्रचलित या विद्यमान। हम इसको एक और Word बोल सकते हैं, prevailing का ही हम बोल सकते हैं वेग्यू। <clears throat> ठीक है, vague, V O G U E, vague. ठीक है, उसका मतलब भी प्रचलित ही होता है। frequent, frequent मतलब भी होता है बारंबारता या लगातार या फिर प्रचलित। ठीक है, ये होता है। uncommon, कॉमन नहीं है, अप्रचलित, ये हम इसे बोल सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा EXORBITANT. EXORBITANT एक ADJECTIVE है और इसका मतलब होता है हद से ज़्यादा। क्या होता है? हद से ज़्यादा। extortionate, हद से ज़्यादा। लाइक ये होता है ना कि कोई भी सामान अगर लाइक आप कॉल कोई भी सामान अगर दुकान पे खरीदने जाते हो, नॉर्मल कुछ भी, अगर वो दस रुपये का, अगर वो वो बंदा उस चीज़ को सौ रुपये लेता है तो हद से ज़्यादा ही वो चीज़ हो जाती है। लाइक उससे बोलते हैं हम हद से ज़्यादा। excessive, sky-high. और reasonable मतलब reasonable रेट, जो रेट है उसका वही रेट हो जाता है। ठीक है, तो हम अब reasonable का मतलब भी आपको बता देता हूँ मैं, उचित मात्रा में। क्या हो जाएगा? उचित मात्रा में। वहीं अगर हम चीज़ें को आगे देखते हैं तो some hotels charge exorbitant rates for phone calls. ठीक है, कुछ होटल्स फ़ोन के लिए अत्यधिक चार्ज, exorbitant, exorbitant रेट्स, अत्यधिक चार्ज phone calls पर भी अत्यधिक चार्ज करती है। नेक्स्ट थर्ड है हमारा abrogation. क्या है? Abrogation. Abrogation मतलब होता है निराकरण, निराकरण कर देना, repudiation निराकरण कर देना, repeal करना, revocation करना, ठीक है, revocation कर देना, उसके रीअपील कर देना। और इसके जो Antonyms है वो क्या है? institution हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Institution.
Ministry proposed for the abrogation of the electoral electoral sorry electoral law of eighty fifteen eighteen fifty ठीक है, the minister proposed for the abrogation of the electoral law of 1850। The minister यानी कि मंत्रालय ने 1850 के चुनावी कानून को रद्द करने का प्रस्ताव दिया। ठीक है, तो ABROGATION मतलब होता है निराकरण करना। अगर नेक्स्ट फोर्थ है EXQUISITE। EXQUISITE मतलब होता है एक ADJECTIVE और इसका मतलब होता है अति सुंदर, बहुत ज़्यादा सुंदर, beautiful. और beautiful क्या है? beautiful एक ADJECTIVE है। lovely हम बोल सकते हैं, elegant बोल सकते हैं, इसका मतलब भी क्या होता है? सुंदर, खूबसूरत। गोर्जियस भी हम इसे बोल सकते हैं। और Antonyms की बात आती है तो Antonyms क्या हो जाता है इसका? crude, crude यानी निर्दयी, ठीक है, कच्चा, जो अच्छे दिखना, अच्छा ना दिखे उसे हम लोग बोल सकते हैं, क्योंकि यही Word अभी कुछ टाइम पहले द हिंदू में आया था और ये चीज़ हमने पढ़ाई भी थी। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग आते हैं, एक सेकेंड, रोस, जस्ट ए सेकेंड, हाँ, ऑनगोइंग। ऑनगोइंग मतलब एक ADJECTIVE और इसका मतलब होता है चल रही है, इन प्रोग्रेस। जब भी इन प्रोग्रेस या ऑनगोइंग आता है इसका मतलब होता है चल रही है, ADJECTIVE है। अंडरवे है, गोइंग ऑन है और Antonyms क्या हो जाएगा? लाइक ऑनगोइंग या हमारी क्लास चल रही है, क्लास चल रही है, लाइक आप आजकल ऑनलाइन क्लासेस चलती हैं तो बोले हमारी क्लास चल रही है वगैरह। और Antonyms क्या हो जाएगा इसका? फिनिश्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा Antonyms? फिनिश्ड। नेक्स्ट है हमारा रॉसकॉस, रोकॉस बोल सकते हैं हम इसको। रोकोस एक ADJECTIVE और इसका मतलब होता है उग्र, नोइसी, बहुत ज़्यादा उग्र हो जाता है, लाउडली हो जाता है, तो हम इसे बोलते क्या बोलते हैं? उग्र बोलते हैं, नोइसी बोलते हैं, या फिर रोकोस भी हम इसे बोल सकते हैं। Antonyms क्या हो जाएगा इसका? क्वाइट, क्वाइट, क्वाइट हो जाएगा, माइल्ड, मिल्ड। मिल्ड मतलब ये मिल्ड है, देखो क्वाइट यानी शांत हो जाता है और मिल्ड का मतलब होता है हल्का या मामूली, माइनर सा, ठीक है, यानी कि हल्का आवाज़, ठीक है। देखो रो, रोकस यानी होता है उग्र, यानी बहुत तेजी से, और Antonyms क्या हो जाएगा इसका ही जो रोकस का उल्टा होता है उग्र, और इसका हो जाएगा हल्का मतलब बहुत मामूली धीरे, ठीक है। <clears throat> कॉन्सॉर्ट, नेक्स्ट आता है हमारा कॉन्सॉर्ट, एक नाउन है, इसका मतलब होता है संगी, कॉनकोमिटेंट, ठीक है। कॉम्पेनियन या फिर हम लोग इसे बोल सकते हैं मेट, क्या बोल सकते हैं? मेट। कॉन्सॉर्ट यानी होता है संगी, मेट बोल सकते हैं इसे हम, कॉम्पेनियन बोल सकते हैं, ठीक है। मेट यानी होता, मेट यानी क्या होता है? पार्टनर बोल, पार्टनर बोल सकते हैं, फेलो बोल सकते हैं, हम मेट्स बोल सकते हैं, कलीग्स बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है? साथी। और यहाँ पर क्या हो जाएगा? <clears throat> इनेमी यानी क्या हो जाएगा? दुश्मन।
कंसोर्ट यानी क्या हो रहा है? साथी, और यहाँ क्या हो जाएगा? दुश्मन। इनेमी यानी दुश्मन। एडवर्सरी, एडवर्सरी का शायद आपको पता ना हो, बट मैं आपको बता दूँ, एडवर्सरी यानी होता है विरोधी, एंटी बोल सकते हैं हम एडवर्सरी को, कॉन्फ्लिक्टिंग बोल सकते हैं, उसके बाद ओपोनेंट भी बोल सकते हैं, अपोजिंग बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ इसका हो जाएगा, ठीक है। He is my true consort, वो मेरी सच्ची संगनी है या सच्ची पत्नी है, सच्ची साथी है बोल सकते हैं। थ्राइव यानी होता है फलना या फूलना, फ्लोरिश होना, वर्ब है, थ्राइव वर्ब है, not, not adjective, adjective एक वर्ब है, ठीक है। Synonyms हम बोल सकते हैं प्रोस्पर, प्रोस्पर यानी होता है सफल होना या समृद्ध हो जाना, ठीक है। बार्गन, बार्गन, बार्गन यानी क्या होता है? उर्जियन, यानी वही होता है फलना या फूलना, ठीक है। Antonyms रहेगा शायद। डिक्लाइन, डिक्लाइन देखो थ्राइव यानी होता है फलना या फूलना, जो एक वर्ब है, फ्लोरिश यानी फलना या फूलना होता है, पर Antonyms इसका हो जाएगा डिक्लाइन यानी कि घटना, कम होना। फ्यूगेटिव, फ्यूगेटिव या एक एडजेक्टिव और इसका मतलब होता है, फ्यूगेटिव मतलब होता है भगोड़ा, क्या होता है? भगोड़ा, ठीक है। आउटलो, आउटलो मतलब बोल सकते हैं हम डाकू, और डाकू को ही हम क्या बोल सकते हैं? Hood, hood, H double O D, hood, hood बोल सकते हैं। इसके बाद हम इसको रोबर बोल सकते हैं, आउटलो बोल सकते हैं, हुड्स रिवर मतलब रिवर, रिवर, रिवर आ रहा है, वो वाला रिवर नहीं है, ये रिवर है, R E A V E R, reaver, reaver यानी वो होता है डाकू या भगोड़ा, ठीक है। नेक्स्ट आता है स्कैपी, इसका मतलब होता है बचना या भगोड़ाई। एंड्यूरिंग, एंड्यूरिंग का मतलब क्या होता है? परमानेंट, लास्टिंग, एंड्यूरिंग, स्टैटिक, जो परमानेंटली हो वहीं पर हो उसको हम बोलते हैं एंड्यूरिंग। इसका एडजेक्ट मतलब क्या हो जाएगा? Antonyms. लेमेंट, लेमेंट यानी विलाप करना या मॉर्न करना, ठीक है, विलाप करना। और Antonyms क्या होता है? सेलिब्रेट, सेलिब्रेट करना, लाइक सोरो या वेल। तो वो विलाप तब किया जाता है जब कहीं ना कहीं कुछ डेथ हो जाए या फिर कुछ भी बुरा होता है, तब हम उसको वहाँ विलाप करना बोलते हैं। लेमेंट बोल सकते हैं, मॉर्न बोल सकते हैं, वेल बोल सकते हैं या सोरो बोल सकते हैं, ठीक है। लाइक हम लोग बोलते हैं, अगर आपको जीके पता हो तो sorrow of Bihar, sorrow of Bihar किस नदी को बोला जाता है, प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और Antonyms ये क्या हो जाता है? सेलिब्रेट, सेलिब्रेट का मतलब क्या होता है? जश्न मनाना, ठीक है, सेलिब्रेट करना। तो यहाँ पर ये वर्ड हमारे हो जाते हैं। एक बार हम फटाफट इन सभी <clears throat> टेन वोकैब्स का रिकेप कर लेते हैं। देखो PREVALENT, PREVALENT मतलब होता है प्रचलित, जो बहुत ज़्यादा प्रचलित, प्रचलन में हो। एक सेकेंड, नेक्स्ट आता हमारा EXORBITANT। EXORBITANT यानी होत क्या होता है? हद से ज़्यादा, ठीक है। तो आप कॉलगेट का एग्जाम्पल या फिर किसी भी चीज़ का साड़ी वगैरह किसी का भी एग्जाम्पल आप ले सकते हो। ABROGATION, ABROGATION मतलब निराकरण कर देना, रद्द कर देना। EXQUISITE एक ADJECTIVE और इसका मतलब होता है अति सुंदर, beautiful. <clears throat> ऑनगोइंग एक ADJECTIVE और इसका मतलब होता है चल रही है। रोकोस यानी होता है उग्र या नोइसी। कॉन्सोर्ट यानी होता है संगी, ठीक है। थ्राइव यानी थ्राइव एक वर्ब और इसका मतलब होता है फलना या फूलना। फ्यूगिटिव यानी होता है भगोड़ा। लेमेंट यानी होता है विलाप करना, विलाप करना। I hope आप लोगों को सभी वोकैब्स बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अगर कहीं भी किसी भी वोकैब में प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।